मित्रो हमारे यूटूब चैनल में आपका स्वागत है हम आज आपको कैलिशियम का बहुत ही एक अच्छा स्रोत बताने जा रहा है अगर आप इसको घर में तयार कर ले तो ये बहुत ही उत्तमों सदी आपके पास तयार हो जाएगी ये बच्चों की बढ़ती हाइट में बहुत कारगर सिद हुई है जोइंट दरद जोइंट दरद होते है कैलिशम की कमी के होजे से उसमें बहुत ही कारगर है और सरीर की रोक परतिरोद अक्षमता को भी ये बहुत तेजी से बढ़ाती है ये समझो कि ये आपके कई सो बिमारियों में कारगर सिद हो सकती है तो इसे बनाने का तरीका इसमें आप दो किलो बिना बुजा चुना ले दो से डाग इसकी एक किलो हल्द की गाठे ले बिना बुजा चुना जिसकी हम दिवारों पर पुताई करते है वो ही है तो इसमें जितना चूना हो है पहले इसमें पानी डाल ले और जब उसमें से एक आवाज आती है दुआ निकलता है जब वो ठंडा हो जाए उसके बाद इसके अंदर हल्दी डाल दे यह मैं खुद तयार कर रहा हूँ और यह कम से हम 30 दिन के आज पास इसमें हो गई ह हल्दी इलाश में फूल जाती है और यह आपको रखने हैं कम से कम 40 दिन इसी घड़े के अंदर और यह कहीं खुली हवाँ में रखे और इसके उपर कपड़ा बांदे जिससे दूल और गरद नजाइज के अंदर और इसके बाद 40 दिन के बाद इसको धो कर साप कर सुखा ले उसके बाद इसका पाउडर बना ले इसे लेने का तरीका एक से दो ग्राम दूद के साथ इसका परियोग करे बच्चों के जो अट्डिया होती है भी बहुत ही मजबूत इससे हो जाएगी और उनकी जो हाइट क ग्रोथ है वो बहुत तेजी से बढ़ती है तो यह बहुत हिकाम की चीज़ है चुना हल्दी और इसको बीच-बीच में पानी जब खता हो जाए तो उसको गुमाते रहे और इसमें पानी डालते रहे क्योंकि यह सुरुगात में बहुत पानी पी जाती है तो इसका झाली